तो आज आज बहुती इंपोर्टन दिन है हम सब के लिए और एक बार फिर मैं सबसे अपील करता हूँ कि हर हर हिंदुस्तानी अपने घर से निकले और जाके वोट दे आज यहां मुंबई में वोटिंग चल रही है और मेरी पत्नी किरन और में हम दोनों आये हैं और मैं हर एक हिंदुस्तानी से कहना चाहूँ कि यह बहुत ही एक इंपोर्टन प्रोसेस है हमारे लोकतंत रखा हूँ वैसे तो हमें हमारे लोकतंत के साथ हर दिन जुड़े रहना चाहिए लेकिन यह दिन तो बहुत खास है हम सब के लिए और हर एक हिंदुस्तानी को इसका एक हिस्सा बनना ही चाहिए और ये एक बार फिर मैं सबसे अपील करता हूँ और मुझे यकीन है के सब लोग बहार आएंगे पिछले दफा मुझे याद है बंबई में लोग कम निकले थे और मुझे उमीद है इस दफा ज्यादा लोग आएंगे हर एलक्षिन होता है मैंनी कहूंगा कि ये एलक्षिन होता है हर एलक्षिन होता है और हम सब के लिए ये जरूरी होता है कि हम इसके साथ जुडे और इसका हिस्सा बने I think that it's important for every Indian to be part of this process and me coming out to vote is my duty as an Indian well I think most importantly for a stable company you know and somebody who's gonna have a slightly more wholesome more inclusive and at the same time a slightly more future thinking plan you know I genuinely feel that a lot of us are very fed up with living in the past you know I really think that it's time to kind of let go of things and move on and at the same time just just think of where we want India to be in the next five years you know we keep talking about superpower and things but I mean there's nothing really that we go out and do you know to kind of show the world what we are capable of and we are capable of it so I just think we need someone with dynamic you know with a good sense with a good vision and a good sense of parity for most of people well I just say to each their own I know everybody has a right to voice their opinion and say what they feel so I can't I can't really I think you know everybody talks about voting being a right and celebration of democracy everything is all right and it's like that but I think the right to vote is also the right to dignity living in our country what we want what we want what we want what we want in our children, around our children, our friends, and I think the whole country यह कि विए लिए तिन अगमारे लाग घ्ट इस्टिए आप को जिए है उटी जो वे लिए इस्टिए को अग जिए बड़े होट इस्टिए लिए इसलिए के लिए बड़े होटे होटे हैं उनकी देरिक्शन फॉलो कर्नी चाहिए और में जब अंदर गया तो बहुत सारे लोका एंको रहो प्लीडा लेहां उन्मेसे दो ने तो मेरे बेरे इंटाब है, बहुत भूल बहुत थैंजातु है विर फोल्ज्वित कर दो दोना को समस्क्राइब का में लूपका है वोन फेला एक अब यह रहा में पाराम कमा इम आब हसे सभी क्या हम वे इंचा लिए। दूखे हम आपने ओर्प्टेशने के अब यह रहां कर दो यह है कि अधे देश भने हैं, जो हम एक फिर गर्फ से उठा कर दो हैं तो हम चाहेंगे के मुंबई वो जो हमारी पुरानी रेप्यूटेशन थी तो बी वन अफ दो सेफेस्ट कांट्री जहां पर मैला रात को भी घुम सकती हैं दो बज़े भी घुम सकती हैं के हमारे को छोटी बातों में लडाई जगडे बिलकुल नहीं चाहिए हमारे शहर में हमारे देश में लेड़े बॉलीवूड शिरफ क्यूंके विजबल है बट मैं चाहती हूं हर प्रोफेशन के और हर किसं के लोग आके वोट करें क्यूंके उनका देश है उनकी सरकार होनी इस अचाहिए विजबल झाहिए विजबल विजबल में चाहिए विजबल आप प्रोफेशन के हमारे गोट जाती हूं सबसे इक घर से निकल के आज प्लीज वोट देने जरूर जाईए देकिये हार एलेक्षिन एक तककर ही है एस्फ़िन इस दिशने चुनाओती है और मैं मैंने कभी अपने बारे में प्रिडिक्ट ने किया कि यूनो क्या होने वाला है मैं हमेशा कहती हूं कि ये लोगों के उपर निरभर है and people will decide I have worked very hard and and I have received a good response during my campaign मैंने हमेशा यही कहा है कि हम मुंबई में बहुत activism है बहुत I think awareness है लेकिन जब वोट देने का time आता है बहुत कम लोग वोट निकलता है तो हमें थोड़ी सी अगर voting सबसे बड़ी activism होती है मेरे हिसाब से अगर अगर आपको you know चाहते हैं कि आपके जो complaints are addressed and you know things move ahead in the direction you want and I think you have to exercise the right to vote that is one of the most important things तो मैं अपील करती हूं एक बार फिर सब को specially youngsters first time voters को कि भार निकल के vote जरूर दीचे and honesty and what else and secularism and it's high time I feel they remove the word minority schedule caste and so on so forth I feel we all are Indian and that is the end of the story we're Indians we're Indians देना तो चाहिए ना अगर हम चाहते हैं इसलिए कि फिर मैं आगर आप मुछे पूछने आप नहीं करते तो फिर आप उहांगा है मेरे साथ complain करनेगा right if you don't vote you don't have a right to complain कि we are also part of the whole system we also have to तो सिर्फ गॉर्मन को कह देंगा आप हे कीजिए वो कीजिए हमको भी सही बात हमको खुद को करने चाहिए each and individual including all of you जो कामरे लेके खड़े हैं आज आज समय है और मौका है मुंबश है क्या कि गॉर्मने के डिफिरेंस में को बोट डाला है और देश देश होता है everything has to be together it is one of the most important days for me as a citizen of this country मेरी जो earlier generation है उन्होंने बहुत महनत करके बहुत मतलब खून बहा के हमको इस right के लिए हमारे ले जगडा करके freedom का fight किया था and I think we have to live up to this day ये दिन मेरे ले बहुत important होता है क्योंकि मैं अपनी चा आवाज है वो सुना सुनवा सकती हूं इस एक action से so it's the most important action for me as the citizen of India